Doubtnut पर होगा अब आपके सारे Physics chemistry maths doubts का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है converging lens of focal length 15 centimetre and a converging mirror of focal length 10 centimetre are placed 50 centimetre apart. If a pin of length 2 centimeter is placed 30 centimeter from the lens farther away from the mirror, where will the final image form and what will be the size of the final image? ठीक है, दिया क्या हुआ है कि एक converging lens है, लेट अस से हमारा converging lens हो गया, ठीक है, और इसकी focal length क्या दे रखी है, 15 सेंटीमीटर दे रखी है, और एक converging mirror है जिसकी focal length है 10 सेंटीमीटर, ठीक है, converging mirror है जिसकी focal length है 10 सेंटीमीटर, ये रखा हुआ है, ठीक है, ये दोनों रखे हुए हैं साथ में। ये मान लेता हूं मैं प्रिंसिपल एक्सिस हो गई अपनी, ठीक है, प्रिंसिपल एक्सिस हो गई, ओके। अब बोला गया है कि इन दोनों के बीच की दूरी है भाई 50 सेंटीमीटर, ठीक है, इसकी focal length कितनी है, 10 सेंटीमीटर है। If a pin of length 2 centimetre, यहाँ पे 2 सेंटीमीटर लंबी एक पिन है, ये कितनी सेंटीमीटर की, 2 सेंटीमीटर की, वो क्या है 30 सेंटीमीटर दूर रखी हुई है लेंस से, ठीक है, 30 सेंटीमीटर दूर है। तो पूछा गया है कि फाइनल इमेज क्या कहाँ बनेगी। अब देखो कॉन्सेप्ट आपको पता है, पहले यहाँ से क्या होगा रिफ्रैक्शन, फिर क्या होगा रिफ्लेक्शन, फिर अगेन क्या होगा रिफ्रैक्शन, और तब फाइनल इमेज बनेगी, ठीक है। तो देखो पहले लेंस के लिए for refraction from lens, lens से रिफ्लेक्शन करना है तो इमेज की जो इमेज बनेगी ऑब्जेक्ट की वो कहाँ बनेगी, U F, U F upon F plus U पे, ठीक है, वी का फॉर्मूला होता है डायरेक्ट। तो यू क्या है, यू है अपने पास में माइनस थर्टी, ठीक है, क्योंकि जिधर जाएंगी काम की रेज उधर पॉजिटिव, इसका मतलब इधर पॉजिटिव पोल से और इधर नेगेटिव पोल से, ठीक है। तो इनको मैं भी क्लीन कर देता हूं ताकि डायग्राम साफ दिखे। Focal length 15 centimetre divide करेंगे एफ, focal length 15, u minus thirty, तो it will become 30 into fifteen divided by minus fifteen, तो भाई ये तो कैंसिल आउट हो गया, तो ये बन गया माइनस थर्टी, ठीक है। यानी कि जो इमेज है ऑब्जेक्ट की, सॉरी जो इमेज है ऑब्जेक्ट की वो कहाँ बन रही है, माइनस से माइनस कैंसिल आउट हो जाएगा तो प्लस थर्टी आ जाएगा, ठीक है। यहां से थर्टी सेंटीमीटर दूर, थर्टी सेंटीमीटर दूर बन रही है, यानी कि यहाँ पे बन रही है, यानी कि दोनों के बीच की दूरी कितनी है, 50 है। तो इस लेंस से कितनी दूर, इस मिरर से कितनी दूरी हो गई, 20 सेंटीमीटर, ठीक है, 20 सेंटीमीटर दूर होगी। अब देखो इस मिरर से 20 सेंटीमीटर दूर होगी। अब मैं बात कर लेता हूं किसकी, मैग्निफिकेशन की। तो मैग्निफिकेशन क्या होता है लेंस के लिए? We by you होता है, ठीक है। तो वी की वैल्यू क्या है? 30 है। यू की वैल्यू क्या है? भाई यू की वैल्यू भी 30 है, ठीक है, माइनस थर्टी है। तो ये आ जाएगा आपके पास में माइनस वन, यानी कि सेम साइज की इमेज बनेगी लेकिन उल्टी बनेगी। माइनस का मतलब क्या है, जैसी थी उसका इन्वर्टेड हो जाएगी, ठीक है, तो ऐसी बन जाएगी इमेज, ठीक है। अब ये जो ऑब्जेक्ट है ये माइनस बीस पे है यहाँ से, ठीक है, यहाँ से माइनस बीस पे है। इसका मतलब focal length का डबल, focal length का डबल, यानी कि focal length का डबल क्या होता है, रेडियस ऑफ कर्वेचर, यानी कि ये तो सेंटर पे रखा हुआ है, इसके, इसके सेंटर पे है, तो इसकी इमेज कहाँ बनेगी, यहीं बनेगी, यहीं बनेगी, बिल्कुल क्लियर बात है ये तो। अब क्योंकि मिरर के लिए जो मैग्निफिकेशन होता है वो होता है minus V upon U, V और यू क्या है, दोनों बराबर हैं क्योंकि एक ही पॉइंट पे वी है, एक ही पॉइंट पे यू है, तो इसका मतलब इमेज जो बनेगी वो माइनस होके बनेगी, यानी कि यहाँ पे जो मिरर से इमेज बनेगी वो क्या होगी, ऐसे हो जाएगी, उल्टी हो जाएगी, ठीक है। मिरर से जो इमेज बनेगी वो क्या हो जाएगी, इस तरह से उल्टी हो जाएगी, ठीक है। तो ये मिरर से इमेज बन गई, ठीक है, सेम साइज की बनेगी, ये बात तो फैक्ट है क्योंकि वी और यू दोनों सेम है। अब देखो इसकी focal length है 15 सेंटीमीटर, ठीक है, और इसकी डिस्टेंस कितनी है यहाँ से, 30 सेंटीमीटर, यानी कि इधर 30 पे था तो इमेज इधर बनी थी 30 पे, अब इधर 30 पे है तो इमेज इधर बनेगी 30 पे, ठीक है, पक्की बात है, बिल्कुल क्लियर है। तो इमेज तो मुझे पता चल गया कि इसी पॉइंट पे बनेगी, लेकिन अब ये बनेगी कैसी, ये फाइंड करने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, ये सीधी बन रही है यहाँ पे इमेज, ठीक है, ये मान लेता हूँ ए डैश है और ये पॉइंट बी डैश है, ठीक है। तो फाइनली जो, अ, मैग्निफिकेशन अगेन होगा वो क्या होगा, वी अपॉन यू होगा, ठीक है। तो वी कितना हो जाएगा, अगर मैं बात करूँ इसके लिए तो भाई वी हो जाएगा अपना, वी और यू दोनों अपोजिट साइन के होंगे। यहाँ से अगर मैं बात करूँ इधर पॉजिटिव है तो यू तो अपना पॉजिटिव हो गया, लेकिन वी नेगेटिव हो जाएगा, ठीक है। तो दोनों अपोजिट साइन के होंगे तो ये माइनस वन आएगा, ठीक है, क्योंकि वी और यू है तो सेम थर्टी थर्टी, लेकिन अपोजिट है, ठीक है। तो इमेज अगेन क्या होगी, इन्वर्ट हो जाएगी, यानी कि फाइनल इमेज दो सेंटीमीटर लंबी ही बनेगी, उसी पोजीशन पे बनेगी जहां पे ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह कि इन्वर्टेड बनेगी।